नमस्कार, प्रणाम, बहुत बहुत स्वागत है आपको YouTube channel Dilip technology world में। दोस्त आज बात करने वाले हैं शौचालय आवेदन के बारे में। तो कैसे शौचालय का आवेदन कर सकते हैं, कौन कौन से आवेदन कर सकते हैं, इसमें क्या क्या कागज लगेगा, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं और स्टेप बाय स्टेप आपको अप्लाई करके बताने वाला हूं जी कैसे अप्लाई हो सकता है। तो इसमें शौचालय का आवेदन करने के लिए आपको पुरुष या महिला कोई भी कर सकते हैं। राशन कार्ड में नाम होना चाहिए आपको, APL या BPL कोई भी कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको कागज में चाहिए आधार कार्ड चाहिए, बैंक के पासबुक चाहिए। आप अप्लाई और स्टेप बाय स्टेप जानकारी लेकर वीडियो के माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले करूंगा एक रिक्वेस्ट, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और दूसरे किसी के पास भी शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो के बाद।
यहाँ पे जी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके इस साइट पे आ सकते हैं। नहीं में जाना है और लिखना है यहाँ पे शौचालय ऑनलाइन। जस्ट लिखने पर ही आपको फर्स्ट में मिल जाएगा रजिस्ट्रेशन शौचालय भारत मिशन sbm.gov.in। तो जस्ट इसी पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन पे लेके जाएगा। आने के बाद उसके बाद यहाँ से देख सकते हैं जी आपको मोबाइल नंबर डालना होता है, मोबाइल नंबर डालिएगा। पर गेट OTP पे आपको जस्ट क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते ही आपके मोबाइल पर एक OTP जाएगा, उस OTP को इसमें फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद यहाँ पे लॉगिन का एक बटन दिया है, जस्ट इसी पे आपको क्लिक करना है। जस्ट ही लॉगिन पे क्लिक करते ही यहाँ से देख सकते हैं जस्ट सिटीजन रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन खुल चुका है। उसके बाद फिर से मोबाइल नंबर डालेंगे, गेट OTP पर क्लिक करेंगे और OTP captcha डाल के जस्ट साइनिंग पे हम जस्ट क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं हम दूसरे साइड में चले जाएंगे। दूसरे साइड में आते ही यहाँ से देख सकते हैं आपका पूरा डिटेल दिखाई देने लगेगा, आपका नाम यहाँ पे दिखाई देने लगेगा, मोबाइल नंबर और यहाँ पे एड्रेस जो फिलअप किए थे एड्रेस पूरा दिखाई देने लगेगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा न्यू एप्लीकेशन का एक ऑप्शन, तो जस्ट इसी पे आपको क्लिक करना है। करते हैं यहाँ से देखिए एलिजिबिलिटी कैटेगरी के बारे में एक बेनिफिट बताया गया है जो क्या है BPL के द्वारा और ASC के द्वारा, इसी के बारे में बताया गया है। तो इसको आप क्रॉस कर सकते हैं या बगल में कहीं भी टाइप कीजिएगा तो एक कट जाएगा। कट जाने के बाद यहाँ से देख सकते हैं आपको मिलेगा स्टेट चूज करने के लिए, स्टेट पहले से है तो डिस्ट्रिक्ट चूज कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आपको पूछ रहा है ब्लॉक नेम, ब्लॉक अपना सेलेक्ट करना है। ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से पंचायत नेम, आपका जो पंचायत पड़ता हो पंचायत सेलेक्ट कीजिएगा। सेलेक्ट कर लेने के बाद उसके बाद यहाँ से पूछ रहा है विलेज नेम, आपका जो गांव का नाम पड़ता हो गांव का नाम सेलेक्ट कीजिएगा। गांव का नाम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से पूछ रहा है हैबिटेशन नेम, यानी आपके जौन सा टोला में नाम पड़ता है। जैसे मान लीजिए आपका नाम एक गांव का नाम हो गया, उसी में एक दिया रहता है, जैसे बासोपट्टी है तो मुखिया का टोला या ठाकुर टोला, इसी के तहत में दिया रहता है। तो आपका जो हो, जैसे फिर दूसरे गांव में हम चेंज करेंगे तो यहाँ से देख सकते हैं जो क्या दिया है, हरिजन टोली, मठिया रसूलपुर, नटवा टोली, यानी यहाँ से जो हो आपका सेलेक्ट कर लीजिएगा, यानी गांव का नाम सेम हो तो सेलेक्ट कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ से आपको नाम डालना पड़ेगा, जो आधार कार्ड में आपका नाम है वही नाम इसमें फिलअप कीजिएगा। उसके बाद इसमें आधार नंबर फिलअप करना है। उसके बाद I accept पे क्लिक कीजिएगा और वेरीफायर आधार नंबर पे जस्ट क्लिक कीजिएगा तो ये वेरिफिकेशन सक्सेसफुल कर लेगा। उसके बाद यहाँ से फादर और हस्बैंड का नाम चूज करना है, यानी आप पुरुष का कर रहे हैं, पुरुष का कर रहे हैं तो फादर का नाम सेलेक्ट करना है और लेडीज कर रहे हैं तो हस्बैंड का नाम सेलेक्ट करना है, इसमें डालना है। और जेंडर मेल फीमेल जो है चूज कर लेना है। चूज कर लेने के बाद यहाँ पे कैटेगरी दिया है, कैटेगरी में आपका APL BPL जो हो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद पूछ रहा है सब कैटेगरी, सब कैटेगरी में यहाँ पे देखिए तीन ही मात्र दे रहा है, SC ST और जनरल। मान लीजिए आप OBC से आते हैं, BC2 से आते हैं, BC1 से आते हैं तो आप जनरल सेलेक्ट कर लीजिएगा। जस्ट जनरल सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ से आप पहले से सेलेक्ट है। उसके बाद आधार कार्ड नंबर ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद एक मोबाइल नंबर देना है, आप मोबाइल नंबर दे सकते हैं नहीं तो छोड़ सकते हैं। मोबाइल नंबर जो लॉगिन किए तो वो भी डाल सकते हैं, इसमें डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस अपना डालना है, जो एड्रेस डाले थे वही सेम डाल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आएंगे जस्ट नीचे, आप सेक्शन सी में आएंगे, बैंक अकाउंट डिटेल्स में आएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको IFSC code डालना पड़ेगा। IFSC code हो तो डाल सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे जस्ट क्लिक कीजिएगा नो your IFSC code पर, तो यहाँ पे बैंक का नेम चूज करना है, आपका जो बैंक का नाम हो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे 2 से 3 से 4 लेटर हम जस्ट टाइप करेंगे तो बहुत सारा ऐसा बैंक का नेम आ जाएगा, तो इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ से पूछ रहा है ब्रांच नेम, यानी ब्रांच का नाम जिस जगह पे है उस जगह का नाम देना होगा। जैसे मान लीजिए बैंक का नाम तो चूज कर लीजिए, उसके बाद ब्रांच का नाम चूज करना है। तो जैसे 1-2 लेटर इसमें भी लिखिएगा तो यहाँ पे देखिए IFSC code आ चुका है। जस्ट उस पर क्लिक कीजिएगा तो पूरा फिलअप होके आ जाएगा और ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। आपको कुछ भी नहीं करना है इसमें, आपका IFSC code आ जाएगा, बैंक का नाम आ जाएगा, ब्रांच का नाम आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा, सब कुछ यहाँ पे ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। तो डायरेक्ट आपको जाना है, अकाउंट नंबर सिर्फ डालना है, जो अकाउंट नंबर फर्स्ट में डालिएगा वहीं उसमें डालना है। और यहाँ पे फर्स्ट में बैंक के पासबुक को चूज करना है, बैंक के पासबुक इसमें डालना है, स्कैन करना है। इसमें देख सकते हैं 200 KB से कम होना चाहिए, इसमें PDF में हो, JPG में हो। उसके बाद जस्ट अप्लाई पे आप क्लिक कीजिए। जस्ट यहाँ पे देखिएगा आपको आवेदन नंबर इस तरह मिलेगा, तो आप जस्ट यहाँ पे ओके पे आप क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ से देखिएगा मिलेगा व्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन, तो जस्ट इसी पे क्लिक कीजिएगा तो आपका आवेदन नंबर यहाँ से दिख जाएगा, एप्लीकेशन नंबर दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ से देखिए आपको मिलेगा ट्रैक स्टेटस, तो जस्ट इसी पे क्लिक कीजिएगा तो इसका स्टेटस जो भी हो यहाँ पे दिखाई देने लगेगा। इसको आप स्क्रीनशॉट मार सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, प्रिंट करके रख सकते हैं, कभी भी इसका स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो इंटरेस्ट लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you for watching.